ऊना जिला में लगातार बढ़ रही ठंड और शीतलहर के मद्देनजर प्रशासन ने स्कूली बच्चों के लिए राहत भरा फैसला लिया है। प्रशासन द्वारा जिले में निजी और सरकारी स्कूलों की समय सारिणी में बदलाव किया गया है। प्रशासन ने शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ चर्चा करने के बाद जिला भर के सभी सरकारी और निजी प्राइमरी स्कूलों के खुलने का समय सुबह दस बजे और बंद होने का समय शाम तीन बजे तय किया है। जिला के जिला में पिछले कुछ दिनों से पड़ रही घनी धुंध और कोहरे के चलते ठंड बढ़ती ही जा रही है। ऐसे में स्कूली बच्चों के लिए दूरदराज क्षेत्र से अपने विद्यालय तक पहुंचना कठिन होता जा रहा था। भाजपा विधायक सतपाल सिंह सत्ती ने भी इस मामले को लेकर जिला प्रशासन के समक्ष उठाया था, जिसके बाद प्रशासन ने समय सारणी में बदलाव किया है। उपायुक्त राघव शर्मा ने कहा कि प्रारंभिक शिक्षा उपनिदेशक के साथ इस महत्वपूर्ण मामले को लेकर बैठक की गई, जिसमें शिक्षा अधिकारियों ने भी बच्चों की सुरक्षा के दृष्टिगत समय सारणी में बदलाव करने की अनुशंसा की। उन्होंने कहा कि सभी स्कूल अब सुबह 10 बजे से लेकर 3 बजे तक काम करेंगे। हालाँकि टाइम टेबल में किए गए बदलाव के चलते पढ़ाई के नुकसान को बचाने के लिए सुबह की प्रार्थना सभा और आधी छुट्टी के समय में फेरबदल किया जा सकता है। उपायुक्त ने कहा कि ये प्रशासनिक आदेश 5 से 31 जनवरी तक लागू रहेगा। उन्होंने कहा कि आंगनबाड़ी केंद्रों की समय सारणी में भी बदलाव किया जाएगा।
प्रतिवर्ष जो सर्दी का महीना होता है, उसमें जब ठंड ज़्यादा हो जाती है तो जनवरी के माह में जिला ऊना के जो स्कूल्स हैं, उनके जो प्राइमरी लेवल के क्लासेस हैं, उनमें बढ़ती हुई सर्दी, कोहरे की स्थिति को देखते हुए समय सारिणी चेंज होती है। तो उसी क्रम में इस वर्ष भी जो हमारा शिक्षा विभाग एलिमेंट्री एजुकेशन से हमें प्रपोजल मिला है और उसके अनुरूप हमने जो प्राइमरी स्कूल्स हैं ज़िले के गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर में दोनों को ही जो प्राइमरी क्लासेस हैं उनकी समय सारिणी में बदलाव करके उसको 10 बजे से लेके 3 बजे तक की अवधि में करने के जो है वो आदेश पारित किए हैं। आंगनवाड़ी में भी छोटे बच्चे आते हैं तो इस संबंध में भी जो है वो पृथक रूप से आदेश जो है वो आज जारी किए जाएँगे।